Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं फाल्गुनी और आप देख रहे हैं Falguni Says. आज मैं आपको बताऊंगी कि सैफरॉन यानी कि केसर से आप कैसे fairer, brighter and glowing crystal clear skin पा सकते हैं। ये एक बहुत ही इफेक्टिव फार्मूला है जो आपकी स्किन को एकदम बेबी सॉफ्ट फील देगा। सैफरॉन facemask आपकी स्किन को नेचुरली मॉइस्चराइज करके आपकी स्किन को गोल्डन ग्लो देगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के पहले मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और जो बेल आइकॉन है उसे भी क्लिक करिए। आपको मेरी फ्यूचर वीडियोस का नोटिफिकेशन आएगा, so that you don't miss out my any videos. तो चलिए देखते हैं हम इस गोल्डन ग्लो facemask को कैसे बनाएंगे। इसके लिए आपको चाहिए वन टेबलस्पून ऑफ मुल्तानी मिट्टी, दो से तीन बड़े चम्मच दूध, स्पेशली रॉ मिल्क, और हमें चाहिए दो से तीन टुकड़े केसर के। इसे बनाने के लिए हम केसर के टुकड़ों को दूध में मिक्स करके पंद्रह से बीस मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि केसर दूध में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसे हमें ऐसे ही छोड़ना है। फ्रेंड्स, I know केसर थोड़ा एक्सपेंसिव प्रोडक्ट है, बट ट्रस्ट में जब आप इसे ट्राई करेंगी तो आपको स्किन पे एक natural गोल्डन ग्लो दिखेगा। पंद्रह से बीस मिनट बाद जब केसर दूध में अच्छे से घुल जाए तब हम इसे यूज़ करना है। आप आप अगर चाहे तो केसर और दूध को रात को ही आप मिक्स करके रख सकते हैं और सुबह उठकर आप इसे यूज़ कर सकती है। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से इसका एक पेस्ट बना लेंगे। और जब ये रेडी हो जाए तो आपको इसे अपने फेस पे यूज़ करना है। एंड बिफोर अप्लाइंग आप अपना फेस अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा और लगाते वक्त आपको थोड़ा सा हल्के से सर्कुलर मोशन में मसाज करना है और इसे पंद्रह से बीस मिनट तक ड्राई होने के लिए रहने दें और उसके बाद आप अपना फेस वॉश कर सकते हैं। इसे आप हफ्ते में दो या तीन बार ट्राई कर सकते हैं। इस फेस पैक में मेन इंग्रेडिएंट सैफरॉन है, तो सैफरॉन प्योर हो ये बहुत ज़रूरी है। If you want to know कि सैफरॉन प्योर है या फेक है, तो जब आप इसे दूध या वाटर में मिक्स करती है तब अगर केसर अपना कलर तुरंत छोड़ने लगे तो समझ लीजिएगा ये फेक है।
क्योंकि ओरिजिनल सैफरॉन को मिनिमम पंद्रह मिनट तो लग जाते हैं अपना कलर छोड़ने को। मुल्तानी मिट्टी में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ है, इसलिए ये एक हर्बल एंटीसेप्टिक भी है जो स्किन को क्लीन करता है। और मिल्क में ऐसी कई प्रॉपर्टीज़ है जो आपके स्किन की इम्प्योरिटीज़ को हटाकर आपको देता है healthy and clean skin. So friends, I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा होगा। अगर आप इसे ट्राई करती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में आपका फीडबैक ज़रूर बताइएगा। I hope अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लिया होगा। तो मैं आपको मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में कोई ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो लेकर। Till then stay healthy and beautiful.